तो गाइज कैसे हैं आप लोग? हमेशा की तरह आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज का जो video काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि गाइज आज हमारे पास नॉइज की तरफ से एक इंटरेस्टिंग सा headphone है जिसका नाम है दोस्तों नॉइज फोर। गाइज इसे मैंने फ्लिपकार्ट से फर्स्ट सेल में परचेज कर लिया था चौबीस सौ निन्यानवे में। और गाइज चौबीस सौ निन्यानवे में इस headphone में आपको काफी तगड़े वाले फीचर देखने को मिल जाते हैं। गाइज इसमें आपको 70 आवर का प्ले टाइम देखने को मिलता है, 40 मिली सेकेंड लो लेटेंसी के साथ गेमिंग मोड मिलेगा और गाइज Dual pairing वाला भी फीचर देखने को मिल जाएगा। गाइज बॉक्स को अनबॉक्स करेंगे, सारे फीचर हमेशा की तरह आपको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, फुल्ली टेस्टिंग के साथ इस headphone का review करेंगे और गाइज अपना एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आप इसे लेने की सोच रहे हो तो दोस्तों इस वाली video को देख के आपके सारे कंफ्यूजन ऑलमोस्ट दूर हो जाएंगे। तो गाइज video में लास्ट तक जरूर बन रही है। अगर आपको video अच्छा लगता है तो दोस्तों एक लाइक तो जरूर कर देना। तो गाइज पहले बॉक्स को देख लेते हैं। बॉक्स दोस्तों हमारा कुछ इस तरीके का मिलने वाला है। सामने की तरफ आपको नॉइस की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी और गाइज यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है up to 70 hour play time dual pairing. इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे भी इन्होंने कुछ की हाईलाइट मेंशन कर रखे हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूं। इसमें आपको 40 mm के स्पीकर ड्राइवर देखने को मिल जाते हैं, ENC देखने को मिलता है, इंस्टा चार्ज का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, IPX5 की Water Resistance के साथ ये headphone आपको मिल जाता है और दोस्तों लो लेटेंसी मिलती है अप टू 40 मिली सेकेंड की। और गाइस जब मैंने बॉक्स को अनबॉक्स किया तो दोस्तों बॉक्स कंटेंट में मुझे एक यूजर मैनुअल देखने को मिल गया था। एक आपको one year manufacture warranty card मिल जाता है। गाइस इस वाले क्यूआर कोड को स्कैन करके दोस्तों आप अपनी वारंटी क्लेम कर पाएंगे। और गाइस कुछ स्टिकर वगैरह देखने को मिल जाते हैं नॉइस की तरफ से। और दोस्तों एक आपको बुक माई शो का वाउचर भी देखने को मिल जाता है। गाइस एक आपको टाइप सी इंटरफेस के साथ चार्जिंग केबल देखने को मिल जाती है। केबल की क्वालिटी दोस्तों मुझे बढ़िया लगी है। और गाइस एक आपको ऑक्स केबल देखने को मिल जाती है। ऑक्स केबल की क्वालिटी की बात करूं तो दोस्तों मुझे काफी बढ़िया लगी है। और गाइज ये ऑक्स केबल आपको काफी ज्यादा लंबा देखने को मिल जाता है। और गाइज एक इन्होंने कवर भी दे रखा है, तो दोस्तों इसमें डाल के आप अपने headphone को कहीं पे भी आसानी से कैरी कर पाएंगे। गाइज अब बात कर लेते हैं अपने मेन प्रोडक्ट के बारे में। सबसे पहले दोस्तों इसकी बिल्ड और डिजाइन की बात करूं तो दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में इसका जो डिजाइन है वो मुझे काफी बढ़िया लगा है। और गाइस बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने जो प्लास्टिक यूज किया है ना वो मुझे काफी अच्छी क्वालिटी का लग रहा है। और दोस्तों पूरा का पूरा headphone आपको फुल्ली मैट फिनिश के साथ मिल जाता है। गाइस इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने नॉइस की ब्रांडिंग दे रखी है। और दोस्तों यहाँ पे जो कुशन लगाए हैं वो काफी ज्यादा सॉफ्ट हैं। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म कानों में लगा के रखें तो दोस्तों आपके कानों में रैशेस वगैरह बिल्कुल भी नहीं आने वाले। और गाइज इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कुछ बटन्स वगैरह लगाए, वो मैं आपको बता देता हूँ। गाइज यहाँ से आप अपने वॉल्यूम को कम ज्यादा कर पाएंगे और दोस्तों सॉन्ग को प्ले पॉज भी कर पाएंगे। इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कुछ पोर्ट्स वगैरह लगाए हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपको ऑक्स पोर्ट देखने को मिल जाता है, टाइप सी इंटरफेस के साथ चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा, एक लाइट इंडिकेटर लगाया है और दोस्तों यहाँ से आप अपने headphone को ऑन ऑफ कर पाएंगे। और गाइज यहाँ पे इन्होंने माइक्रोफोन लगाया है।
गाइज ये headphone आपको 90 डिग्री रोटेटेबल देखने को मिल जाता है। और गाइज इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे काफी ज्यादा फ्लेक्सिबल है, अगर आप इसे कितना भी बेंड करो बट दोस्तों यहाँ से ये टूटने वाला नहीं है, क्योंकि गाइज यहाँ पे इन्होंने मेटल का यूज किया है। और दोस्तों यहाँ से आप अपने headphone को छोटा बड़ा भी कर पाएंगे। इस साइड आएंगे, यहाँ पे भी इन्होंने नॉइस की ब्रांडिंग दे रखी है। और दोस्तों इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे भी इन्होंने जो कुशन यूज किया है ना, वो भी मुझे काफी अच्छी क्वालिटी का लग रहा है। तो दोस्तों लॉन्ग टर्म अगर आप अपने हेड में पहन के रख रहे हो इस headphone को, तो दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी इश्यू वगैरह नहीं आएगा। और दोस्तों आपके सर में दर्द वगैरह भी बिल्कुल भी नहीं होने वाला, क्योंकि गाइज ये पार्ट भी काफी ज्यादा सॉफ्ट है। ओवरऑल दोस्तों देखा जाए इस headphone की बिल्ड क्वालिटी और दोस्तों डिजाइन, डिजाइन भी मुझे काफी बढ़िया लगी है और दोस्तों बिल्ड क्वालिटी भी मुझे काफी तगड़ी लगी है। गाइज अब बात कर लेते हैं इसके फिटिंग और कंफर्ट के बारे में। तो दोस्तों ये headphone मुझे कंफर्टेबल काफी ज्यादा लगा है, क्योंकि गाइज यहाँ पे इन्होंने जो कुशन यूज करे ना वो काफी ज्यादा सॉफ्ट है। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपके कानों में दर्द वगैरह बिल्कुल भी नहीं होगा। और दोस्तों लॉन्ग टर्म यूज करने पे आपको कोई भी इरिटेशन वगैरह महसूस नहीं होता है। गाइज फिटिंग की बात करूं तो दोस्तों फिक्स भी काफी अच्छे से मेरे ईयर में हो चुका है। अगर आप इसे रनिंग के टाइम, वर्कआउट के टाइम या दोस्तों ट्रैवलिंग के टाइम यूज करो, वहां पे दोस्तों ये headphone आपके कानों से बिल्कुल भी गिरने वाला नहीं है। गाइस इसकी कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आपको Bluetooth का एकदम लेटेस्ट वर्जन देखने को मिलता है, Bluetooth 5.4। बहुत जल्दी से आपके डिवाइस से ये headphone पेयर हो जाता है। गाइस यहाँ पे आपको कोई भी इश्यू नहीं आएगा। और गाइस इसमें आपको high quality audio codec AAC और दोस्तों एसबीसी का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। गाइस अब बात कर लेते हैं इसके गेमिंग क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसमें आपको 40 मिली सेकेंड लो लेटेंसी के साथ डेडिकेटेड गेमिंग मोड भी मिल रहा है। तो दोस्तों गेमिंग का एक छोटा सा टेस्ट पहले मैं आपको करके दिखा देता हूं, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा इसमें आपको किस तरीके की लेटेंसी मिल रही है। फिर गाइज मैं अपना एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूंगा। गाइज अगर आप इसका गेमिंग मोड ऑन करना चाह रहे हो तो दोस्तों इस वाले बटन को आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है, आपका गेमिंग मोड ऑन हो जाएगा। अगर आप गेमिंग मोड से एग्जिट होना चाह रहे हो तो दोस्तों फिर से आपको इस वाले बटन को लॉन्ग प्रेस करना है, आप गेमिंग मोड से एग्जिट हो जाएंगे। तो गाइज गेमिंग टेस्ट देके आपको कुछ तो आइडिया मिला होगा कि इसमें आपको किस तरीके की लेटेंसी मिल रही है। गाइज मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं तो दोस्तों इससे मैंने बीजीएमआई के बहुत सारे गेम्स प्ले करे थे मुझे गाइस ऐसा लग रहा है 40 to 50 milli second low latency के साथ इसमें आपको गेमिंग मोड मिल रहा है। तो दोस्तों कैजुअली गेमिंग करने के लिए डेफिनेटली आप इसे परचेज कर सकते हो, बट दोस्तों प्रोफेशनली गेमिंग के लिए मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, क्योंकि गाइस इसमें आपको माइनर सी लेटेंसी मिल रही है। अगर गाइज आप इसे ऑक्स केबल के साथ गेमिंग के लिए यूज करना चाह रहे हो तो दोस्तों वहां पे आप इसे कर सकते हो, कोई भी आपको लेटेंसी वहां पे नहीं मिलती है। गाइस इसकी कॉलिंग क्वालिटी की बात करूं तो दोस्तों इसमें इन्होंने माइक्रोफोन भी लगाया और दोस्तों एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन जैसा भी फीचर देखने को मिलता है। तो दोस्तों कॉलिंग का मैंने एक टेस्ट किया था आउटडोर में जाके, वो मैं आपको सुना देता हूं जिससे आपको आइडिया लग जाएगा। इसके माइक्रोफोन, स्पीकर और दोस्तों स्पेशली इसका जो एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन मोड है वो किस तरीके से वर्क कर रहा है।
हेलो।
हेलो।
हाँ, क्या कर रहे हो?
कुछ नहीं बताओ।
यार ये बताओ मेरी आवाज़ आपके पास किस तरीके से आ रही है?
ठीक से आ रही है।
क्लियर है ना?
हाँ क्लियर है।
ओके, लाउड है?
हाँ लाउड है।
अच्छा, मेरे पास एक headphone है, ठीक है, नॉइस का, मैं उसी से कॉलिंग कर रहा हूँ अभी आपको, ठीक है। और इसमें ना इन्वायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन है, ठीक है।
ठीक है।
अभी मैं आउटडोर में खड़ा हूँ, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्राउड है, ठीक है, तो बैकग्राउंड की नॉइस आ रही है आपके पास कुछ?
ज़्यादा नहीं आ रही है, टेन परसेंट आ रही है बस।
अच्छा, टेन परसेंट आ रही है, नाइन्टी परसेंट तक कैंसिल कर रहा है।
हाँ कर पा रहा है।
चलो ठीक है, thank you.
Okay welcome.
और गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया था इसमें आपको Dual pairing वाला भी फीचर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों दो स्मार्टफोन में एक साथ पेयर करके आप इसे यूज कर पाएंगे, या दोस्तों एक लैपटॉप और एक स्मार्टफोन में भी पेयर करके आप इसे यूज कर पाएंगे। गाइस अब बात कर लेते हैं इसके बैटरी बैकअप के बारे में। तो दोस्तों headphone की जो बैटरी है एक बार चार्ज करने पे आपको लगभग 70 घंटे का प्ले टाइम दे देती है। और गाइज इसमें आपको फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर आपसे 10 मिनट चार्ज कर रहे हो ना तो दोस्तों वहां पे ये headphone आपको 300 मिनट का प्ले टाइम दे देता है। और गाइज दो घंटे में आपका लगभग headphone फुल चार्ज हो जाता है। गाइज इसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर के बारे में बात करें तो दोस्तों ये headphone आपको IPX5 की Water Resistance के साथ मिल जाता है। तो दोस्तों पानी की थोड़ी बहुत बूंदें इसके ऊपर गिर जाएंगी तो आपको कोई भी इश्यू नहीं आएगा। और गाइज वर्कआउट के दौरान अगर आपको स्वेटिंग वगैरह होती है तब भी आप इसे यूज कर पाओगे। गाइज वहां पे भी आपको कोई भी इश्यू नहीं आएगा। तो गाइज अब बात कर लेते हैं इसके साउंड की क्वालिटी के बारे में। गाइज इस headphone को मैं काफी टाइम से यूज भी कर रहा हूं और गाइज इससे मैंने बहुत सारे गाने सुने, video वगैरह भी देख रहा था। गाइज इसकी जो साउंड की क्वालिटी है वो मुझे काफी परफेक्ट लगे है। आप लोग एंजॉय करोगे इसकी साउंड की क्वालिटी को। वोकल्स दोस्तों एकदम क्लियर है, सिंगर की आवाज आपको एकदम क्लियरली सुनाई देती है। और गाइस बैकग्राउंड में जो इंस्ट्रूमेंट बजते हैं वो भी आपको एकदम क्लियर सुनाई देने वाले हैं। एक बात दोस्तों मुझे काफी अच्छी लगी है इस headphone की, अगर आपसे 100% वॉल्यूम पे सुनो तो दोस्तों वहां पे आपको कोई भी डिस्टॉर्शन वगैरह सुनाई नहीं देता है। और दोस्तों इसकी आवाज काफी ज्यादा सॉफ्ट है, शार्प है। अगर आपसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपको कोई भी इरिटेशन वगैरह महसूस नहीं होने वाला। गाइज अब बात कर लेते हैं इसके बेस क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों इसमें आपको 14 mm के स्पीकर ड्राइवर देखने को मिल जाते हैं।
बेस दोस्तों मुझे काफी ज्यादा तगड़ा लगा है। अगर आप बेस म्यूजिक सुनना पसंद करते हैं तो दोस्तों डेफिनेटली इस headphone को आप जरूर एक बार परचेज कर सकते हैं। तो गाइज अब बात आती है चौबीस सौ निन्यानवे में इसे आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ऑलमोस्ट सभी फीचर मैंने आपको अच्छे से बता दिए हैं। तो गाइज डिसीजन आप खुद से भी ले सकते हो कि आपको इसे लेना है या नहीं लेना है। अगर आपको मेरा ओपिनियन चाहिए तो दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में ये headphone मुझे वैल्यू ऑफ मनी लगा है। अगर आपका बजट दोस्तों पच्चीस सौ रुपए है और दोस्तों तगड़ा सा headphone लेना चाह रहे हो Bluetooth के साथ और दोस्तों ऑक्स केबल के साथ, तो दोस्तों डेफिनेटली इस headphone को आप जरूर एक बार चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइज यही था नॉइज फोर headphone का unboxing review. अगर आपको video अच्छा लगा हो तो दोस्तों एक लाइक तो जरूर कर देना। इसी तरीके का कंटेंट आगे भी आप देखना चाह रहे हो तो दोस्तों चैनल को subscribe कर लीजिए और गाइज बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो गाइज मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।